Boys and girls, what is up? It's your average medic here. और आज मैंने आप लोगों को tibia और fibula पढ़ानी है। बेसिकली जो वीडियो रिकॉर्डेड आप लोग देखेंगे that is almost 2-3 months old, जब मैं इसकी तैयारी कर रहा था और मैंने अपने एक फेलो को ये पढ़ाने के लिए वीडियो बनाई थी। सो दोबारा मेरे पास इस वक्त बोन्स अवेलेबल नहीं है, तो मैंने सोचा कि this video might be helpful. So going on with the video. मैं इसे जल्दी जल्दी डिस्कस करता हूँ। Tibia, upper end, lower end, intervening shaft, side determination कैसे करनी है। ये तोते की चूंच की तरह हमारे पास जो है ना मीडियल मेलियोलस है, ठीक है। ये होना चाहिए मीडियल साइड पे, यानी क्रॉच वाली साइड पे, मिड लाइन के पास। तो ये देख लो मीडियल साइड पे है, तो ये हमारे पास राइट साइड की tibia है। ये हमारे पास एंटीरियरली ऐसे साइनसली कर्व्ड एंटीरियर बॉर्डर होता है, ये सामने होना चाहिए और ये मीडियली होना चाहिए। ये साइड डिटर्मिनेशन होगी। अब हम कंडाइल्स की बात करते हैं तो भैया ये देखो, ये जो बड़े वाला एक्सपेंडेड है ना, ये है मीडियल कंडाइल। इसकी जो आर्टिकुलर सरफेस है ना, ग्रूव, आर्टिकुलर ग्रूव, ये है ओवल शेप। इसी तरह छोटे वाला जो है हमारे पास वो लेटरल कंडाइल है, इसकी जो आर्टिकुलर ग्रूव है ना वो है सर्कुलर। ये देख लो, ये लेटरल, ये मीडियल, ये इस तरह करके, ये मीडियल, ये लेटरल। अब इसकी हमारे पास फिर सरफेसेज हैं। एंटीरियर साइड पे जो होंगी वो एंटीरियर सरफेसेज होंगी, पोस्टीरियर साइड पे जो होंगी वो दोनों की पोस्टीरियर सरफेसेज होंगी। जो मीडियल की साइड वाली सरफेस है वो मीडियल हमारे पास surface of the medial condyle है, जो लेटरल के साथ वाली है वो lateral surface of the lateral condyle है। अब हम बात कर लेते हैं इंटर कंडाइलर एरिया की। इंटर कंडाइलर एरिया है ये वाला हमारे पास, इसके ऊपर की तरफ अटैचमेंट होती है एंटीरियर क्रूशिएट लिगामेंट की, नीचे की तरफ होती है पोस्टीरियर क्रूशिएट लिगामेंट की। इसको हम बोलते हैं इंटर कंडाइलर एमिनेंस, ठीक हो गया। अब इंटर कंडाइलर एमिनेंस के ऊपर भी हमारे पास ये दो हमारे पास ट्यूबरकल्स हैं। अब ये पोस्टीरियर सरफेस मैंने पकड़ी हुई है, तो ये हमारे पास ग्रूव है पोस्टीरियर मीडियल कंडाइल की, ये ग्रूव है हमारे पास लेटरल कंडाइल की। अब इस लेटरल कंडाइल के नीचे हमारे पास ये मैंने पिंक कलर में बनाया हुआ है, इसको बोलते हैं हम लोग वो क्या कहते हैं उसको, फिबुलर फॉसेट, फिबुलर फॉसेट, ठीक है, फिबुलर फॉसेट बोलते हैं। अब हम लोग आ जाते हैं इसके सामने की तरफ। यहाँ पे हमारे पास ये जो है ये हमारे पास है टीबियल ट्यूबरकल, ठीक है। इसका ऊपर वाला स्मूथ होता है, नीचे वाला रफ होता है। अब हम लोग सीधा शाफ्ट पे आते हैं। शाफ्ट पे हमारे पास ये तीन बॉर्डर्स हैं। एक एंटीरियर बॉर्डर है जो कि साइनसली कर्व्ड है, इसके साथ वाले हमारे पास मीडियल बॉर्डर है और एक हमारे पास लेटरल या इंटरोसियस बॉर्डर है। अब ये लेटरल या इंटरोसियस बॉर्डर है, इस पूरे के ऊपर हमारे पास इंटरोसियस मेम्ब्रेन लगी हुई होती है और इस fibula का जो मीडियल बॉर्डर है उसको हम इंटरोसियस बोलते हैं। इसके लेटरल को इंटरोसियस बोलते हैं, fibula के मीडियल को इंटरोसियस बोलते हैं। दोनों जब अटैच होते हैं बीच में इंटरोसियस मेम्ब्रेन लगी हुई होती है, सिवाय एक छोटी सी यहाँ पे गैप होता है जिसको हम न्यूट्रिएंट फोरामन बोलते हैं, जहाँ से वेसल्स आ रही होती हैं। उसके बाद यार हम बात कर लेते हैं सरफेसेस की। तो जो एंटीरियर और मीडियल के दरमियान है वो मीडियल सरफेस है, बहुत एक्सपेंडेड है, स्मूथ है। और ये जो एंटीरियर हमारे पास बॉर्डर है ना, ये सब क्यूटेनियस होता है, इसे हम फील कर सकते हैं, ठीक है, इसे हम फील कर सकते हैं, टांग पे पिंडली पे हाथ लगाएं तो हम फील कर सकते हैं। एक्सपेंडेड मीडियल बॉर्डर हो गया। अब हम बात करते हैं हमारे पास ये लेटरल बॉर्डर की। ये जो हमारे पास एंटीरियर और लेटरल बॉर्डर के दरमियान जो सरफेस, लेटरल सरफेस है, ठीक हो गया। इसके ऊपर हमारे पास ये अपर हमारे 1/3 के अंदर अपर 2/3 के अंदर टिबियालिस एंटीरियर मसल अटैच होता है। ये देखो, ये मैंने करके इसकी अटैचमेंट बनाई हुई है, ठीक हो गया। उसके बाद हमारे पास ये जो पीछे आ जाते हैं हम लोग पोस्टीरियर सरफेस पे। पोस्टीरियर सरफेस जो है ना, इसमें ये नज़र आ रही है, ये दरमियान में हमारे पास होती है सोलियल लाइन। सोलियल लाइन से ये याद रखना है, इसके ऊपर सोलियस मसल अटैच होता है। अब ये ऊपर वाले पोर्शन को ट्रायंगुलर पोर्शन में डिवाइड कर देती है। ये पूरा पोस्टीरियर बॉर्डर चल रहा है, पोस्टीरियर सरफेस चल रही है। अब ये जो ट्रायंगुलर सरफेस है, इसके ऊपर हमारे पास पोप्लिटियल मसल अटैच होता है। और इसी तरह हमारे पास ये, हाँ, ये रिफ्लेक्शन पड़ी है, लाइन नज़र आई, ये वर्टिकल रिज, ये जिसको मैंने पिंक कलर से, ये देख रहे हो, ये पिंक कलर से ऐसे करके ड्रॉ किया हुआ है, ये हमारे पास दो साइड्स में डिवाइड कर देती है इस पोस्टीरियर बॉर्डर को, पोस्टीरियर सरफेस को मजीद, एक मीडियल सरफेस में और एक लेटरल सरफेस में। चूँकि हमारे पास जो पोस्टीरियर पोर्शन होता है उसे हम फ्लेक्सर कंपार्टमेंट बोलते हैं, जिसमें हमारे पास सारे वो वाले मसल होते हैं, कैल्फ वाले मसल, कैल्फ वाला पोर्शन होता है। तो अब ये जो हमने मीडियल और लेटरल पार्ट में डिवाइड कर दिया ना इस लाइन ने, तो मीडियल सरफेस पे अटैच होता है फ्लेक्सर डिजिटोरम लॉन्गस और लेटरल सरफेस पे साइड पे हमारे पास अटैच होता है टिबियालिस पोस्टीरियर, ओरिजिन होता है उनका, ठीक हो गया। अब आगे वाला जो कंपार्टमेंट है वो हमारे पास एक्सटेंसर कंपार्टमेंट है। तो यार अब हम आ जाते हैं इसके लोअर पोर्शन की तरफ, ठीक हो गया। ये है हमारे पास लोअर पोर्शन, इसके अंदर एक तो ये मीडियल मैलियोलस याद रख लेना है, ये तोते की चूंच वाला, ठीक है। उसके बाद ये सामने वाली जो सरफेस है ये इंटीरियर सरफेस है, यहाँ पे अटैचमेंट होती है हमारे पास एक्सटेंसर टेंडन्स की। इसके साथ ये हमारे पास ये लेटरल सरफेस है, ये जो रिज बन रही है ना रिज, ये हमारे पास fibula के ऊपर भी मैंने ड्रॉ की हुई है, ये पर्पल कलर की नज़र आ रही है। यहाँ पे हमारे पास inter osseous tibio fibular ligament attach होता है और ये दोनों आपस में ऐसे अटैच होती हैं और ये फिर हमारे पास टेलस के ऊपर जाके वो बनाती हैं, एंकल जॉइंट बनाती हैं, टेलस के ऊपर लग के एंकल जॉइंट बनाती हैं। अब नेक्स्ट हमारे पास फिर एक पोस्टीरियर सरफेस है। पोस्टीरियर सरफेस होती बहुत छोटी सी है, ठीक है ना, ये यहाँ पे मुझे, हाँ ये छोटी सी होती है और ऊपर से राउंडेड होती है और ये इस तरह ये है इसकी पोस्टीरियर सरफेस। एंटीरियर के ये एक मिनट, ये हो गई हमारे पास मीडियल सरफेस, ये हो गई एंटीरियर सरफेस, ये हो गई लेटरल सरफेस और ये है पोस्टीरियर सरफेस। हाँ ये देखो, ये नज़र आ रही है, ये पोस्टीरियर सरफेस, ठीक है। अब नीचे वाली सरफेस जो है ना, इसको हम बोलते हैं आर्टिकुलर सरफेस, ठीक है। ये हमारे पास आर्टिकुलेशन करती है ये टेलस के साथ एंकल जॉइंट बनाने के लिए, और इस सरफेस को हम लोग इन्फीरियर सरफेस भी बोलते हैं। 5 सरफेसेज इसकी हो गई, ठीक है, डन। अब भैया हम लोग सीधा आ जाते हैं fibula के ऊपर। fibula का भी हेड है, छोटी सी इसकी नेक है, फिर शाफ्ट है, उसके बाद फिर लोअर पोर्शन है। इसकी हम साइड डिटर्मिनेशन यूँ करते हैं कि ये हमारे पास जो इसकी ये लेटरल मैलियोलस होता है ना, इसको हम थंब जो है इसके नीचे एक ग्रूव होती है उसके अंदर डालें, ग्रूव में हम लोग थंब डालें और अपनी इंडेक्स फिंगर से ऐसे इसे पकड़ पाएँ। अगर पकड़ पाते हैं तो ये उसी साइड की fibula होगी, जैसे मैंने राइट में पकड़ी हुई है तो ये राइट साइड की ही fibula है। अगर मैं ऐसे करने की कोशिश करूँ, ये इस साइड पे ऐसे करके, तो ये नहीं पकड़ी जाती, ठीक है ना, ये गिर जाती है। तो अब ये हमारे पास इसके ऊपर जो मैंने पिंक कलर की ये स्मूथ आर्टिकुलर सरफेस बनाई हुई है, ये हमारे पास tibia के ऊपर ये जो हमने फॉसेट, फिबुलर फॉसेट डिस्कस की थी जो लेटरल कंडाइल के साथ है, उसके ऊपर अटैच होता है। और नीचे से हमारे पास ये मैंने तुम लोगों को दिखाया था, ये वाली सरफेस, ये होती है रफ सरफेस, और ये हमारे पास फिबुलर, ये जो फिबुलर नॉच है ना, फिबुलर नॉच इसके ऊपर अटैच होती है। इनके दरमियान हमारे पास होता है इंटर ऑसियस टीबियो फिबुलर लिगामेंट, ठीक हो गया। अब हमारे पास हेड की बात करें तो ये इसके ऊपर टॉप के टिप जो है इसको हम लोग बोलते हैं, ठीक है, टिप और एपेक्स को, टिप या एपेक्स को हम लोग बोलते हैं स्टाइलॉइड प्रोसेस, ठीक है। स्टाइलॉइड प्रोसेस के ऊपर हमारे पास फिबुलर कोलेटरल लिगामेंट अटैच होता है, जो कि हमारे पास एक डीजनरेटेड टेंडन ऑफ, जो कि हमारे पास degenerated tendon of peroneus longus muscle, ठीक हो गया, degenerated tendon of peroneus longus muscle. हमने स्मूथ आर्टिकुलर सरफेस भी डिस्कस कर ली, ये भी डिस्कस कर लिया। फिर ये इसके नीचे हमारे पास है नेक। यार ये एक और चीज़ है, ये हमज़ा के मैं ज़िम्मे लगा रहा हूँ, ये यहाँ पे ना ये स्टाइलॉइड प्रोसेस के साथ एक ये ग्रूव सी है और ये ऐसे कर्व सा है, इसके ऊपर यार एक अटैचमेंट होती है, मेरे ख्याल से तो बाइसेप्स फिमोरस के टेंडन की अटैचमेंट होती है, बाकी मुझे एग्जैक्ट कंफर्म नहीं है, ये हमज़ा बताएगा। नेक्स्ट हम लोग शाफ्ट पे आ जाते हैं। यार शाफ्ट पे ना सबसे ज़्यादा हमारे पास मुश्किल यूँ है कि ये इसको ढूंढना, क्योंकि अब देख वीरन कारिया के पास जो हड्डी है वो भी डिफरेंट है, एंजेलिना आइजैक के वाली भी डिफरेंट है, मेरे पास जो है वो भी थोड़ी डिफरेंट है। इसका मसला ये होता है कि मसल्स इसको अपने हिसाब से मोल्ड कर लेते हैं इस हड्डी को। तो अब एंटीरियर बॉर्डर सबसे पहले ढूंढना होता है। मैंने तो इसको ये देखो ये लाइन लगाई हुई है, तो मेरा एंटीरियर बॉर्डर मुझे मिल गया। अब इस एंटीरियर बॉर्डर के साथ वाला जो होगा हमारे पास इस साइड पे वो होगा मीडियल बॉर्डर, और ठीक है मीडियल बॉर्डर को हम लोग इंटर ऑसियस बॉर्डर भी बोलते हैं। हमने tibia के लेटरल बॉर्डर को इंटर ऑसियस बोला था, इसके मीडियल को, क्योंकि आपस में वही रिलेशन है ना, तो इसके मीडियल को हम लोग इंटर ऑसियस बॉर्डर बोलेंगे। अब इंटर ऑसियस क्यों बोलेंगे, क्योंकि इस पूरे बॉर्डर के ऊपर इंटर ऑसियस मेम्ब्रेन अटैच होती है। उसके बाद फिर हम लोग अगर ये देखो, ये जो है ना ये पोस्टीरियर कंपार्टमेंट में एक मीडियल हमारे पास कनकेव सरफेस होती है, इसके ऊपर हमारे पास, इसके ऊपर भी एक मसल अटैच होता है। हाँ, मीडियल कनकेव सरफेस पे अटैच होता है टिबियालिस पोस्टीरियर मसल। ये देखो, ये नज़र आ रही है मीडियल कनकेव सरफेस। पहले ये एंटीरियर और इंटरऑसियस के दरमियान वाली सरफेस को मीडियल सरफेस बोलते हैं। उसके बाद इंटरऑसियस या मीडियल बॉर्डर और पोस्टीरियर बॉर्डर या हमारे पास जो वो होता है, हाँ पोस्टीरियर बॉर्डर, इनके दरमियान के सरफेस को हम लोग बोलते हैं पोस्टीरियर सरफेस। पोस्टीरियर सरफेस दो कंपोनेंट्स में डिवाइड होती है by a medial vertical ridge, ठीक हो गया। मीडियल वर्टिकल रिज यहाँ पे यार एक तो ये बोन ऐसी है मैं सही तरह दिखा नहीं सकता, बहरहाल ये याद रख लो कि ये जो हमारे पास मीडियल कनकेव एरिया है ना, इसकी कर्वेचर में ही कहीं पे होती है medial concave ridge, medial ridge, ठीक है।
मीडियल रिज, मीडियल क्रेस्ट उसको हम बोलते हैं। तो वो डिवाइड कर देती है पोस्टीरियर कंपार्टमेंट को या पोस्टीरियर इसकी सरफेस को दो पार्ट्स में, ठीक हो गया। ये हमारे पास पोस्टीरियर सरफेस हो गई इसकी, ये हमारे पास एंटीरियर सरफेस हो गई, मीडियल सरफेस जो सबसे नैरो होती है 1 to 2 centimetre, 1 to 2 millimetre almost wide होती है, ये बहुत नैरो, ठीक हो गया। फिर एक ये जो मैंने कलर्स किए हुए ना मसल इनके, तुम्हें मैं अभी बताता हूँ। एक जो हमारे पास अब एंटीरियर बॉर्डर और पोस्टीरियर बॉर्डर के दरमियान की सरफेस है ना, इसको हम लोग बोलते हैं लेटरल सरफेस। एंटीरियर पोस्टीरियर के दरमियान की सरफेस को क्या बोलते हैं, लेटरल सरफेस। अब यार लेटरल सरफेस पे ना इसी fibula के दो मेन मसल अटैच हैं, जैसे tibia का टिबियालिस थे, ठीक है, इसके दो मेन मसल्स हमारे पास हैं पिरोनियस, क्योंकि इस बोन को हम लोगों ने पहले पढ़ा है, मैंने बताया कि पिरोनियस बोलते हैं। तो ऊपर ये जो तुम लोगों को पिंक में नज़र आ रहा है, पिंक में ऐसे करके अटैचमेंट है, ये है पिरोनियस लॉन्गस, और ये जो ये पर्पल कलर में है ये हमारे पास है पिरोनियस ब्रेविस। ये up till this triangular ridge attach होता है। अब यार ब्रीफली और ये पे ख़त्म करते हैं, किस्सा मुकाते हैं। इस लोअर को मैं डिस्कस कर लेता हूँ, लोअर एंड को। लोअर एंड में सबसे पहले तो यार हमने ढूंढना है ये जो है ना, ये सरफेस है लेटरल सरफेस, ठीक है, लेटरल सरफेस है, और इसकी ये जो ये होता है ना, इसको हम लोग बोलते हैं लेटरल मैलियोलस, ठीक हो गया। ये लेटरल सरफेस हो गई। तो इसके फिर हमारे पास सामने वाली सरफेस जो है, ये जो रफ सरफेस है, ठीक हो गया। ये जो रफ सरफेस, ये इस डिप्रेशन के साथ की जो ये रफ सरफेस नज़र आ रही है, ये है हमारे पास एंटीरियर सरफेस। और इस पे अब हम लोग आ जाते हैं, एंटीरियर के जो अंदर की तरफ होती है मीडियल सरफेस होती है ना। अब ये मीडियल सरफेस ये जो ट्रायंगुलर शेप में है ये बहुत रफ होती है, और इसका तुम लोगों को मैंने बताया है, ये जो हमारे पास फिबुलर हमारे पास फोसा है ना, फिबुलर फोसा, इसके साथ अटैच होती है। और यहाँ पे हमारे पास लिगामेंट कौन सा होता है, लिगामेंट हमारे पास होता है, हाँ, इंटर ऑसियस टीबियो फेमरल लिगामेंट, ठीक है। ये सरफेस उसके साथ बना रही है। और दूसरा हमारे पास एक पोस्टीरियर सरफेस है, पोस्टीरियर सरफेस एंड होती है हमारे पास, पोस्टीरियर सरफेस हाँ ग्रूव में एंड होती है। उस ग्रूव को हम लोग बोलते हैं मैलियोलर फोसा। उस मैलियोलर फोसा के अंदर ना दो टेंडन अटैच होते हैं, ठीक हो गया। वो यहाँ ये ग्रूव ये नज़र आ रही है, ये पोस्टीरियर सरफेस की ग्रूव है, posterior surface ends in a groove, ये मैलियोलर फोसा है, ठीक हो गया। इसके अंदर दो टेंडन अटैच होते हैं। और फिर ट्रायंगुलर मीडियल सरफेस का भी मैंने बता दिया। बस यार इतना ही है, बाकी फिर ये वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो जाए, ठीक है। अल्लाह हाफिज़।